नमस्ते दोस्तों, welcome to my channel Annie Unfiltered. मैं हूँ Annie from the city of joy Kolkata. आज हम एक एक्साइटिंग जर्नी पर जा रहे हैं Sealdah कोलकाता से लेकर ब्यूटीफुल बीच टाउन Puri तक, और हमारी राइड है puri duronto express. ये ट्रेन सुपरफास्ट है और ये रूट काफ़ी कन्वीनियंट है क्योंकि यहाँ पे बस कुछ ही स्टॉप्स है। रात के 8 बजे को ये Sealdah स्टेशन से डिपार्ट होता है puri duronto express, and then उसके बाद का स्टॉपेज है खड़गपुर, फिर भुवनेश्वर, एंड then सुबह के 4 बजे के अंदर जो कि 3:55 AM के अंदर आप Puri पहुंच जाओगे। Puri सिचुएटेड है उड़ीसा के स्टेट में। तो चलो देखते हैं कैसा रहता है हमारा जर्नी। तो ये है Sealdah स्टेशन, कोलकाता का एकदम हसलिंग बसलिंग स्पॉट। हम आज जर्नी करने वाले हैं 22201 puri duronto express में, जो कि रात के 8 बजे को डिपार्ट होने वाला है एंड 3:55 AM में ये Puri पहुंचने वाला है। बीच में इसके स्टॉप्स तो मैंने आपको पहले ही बता दिया था। कुछ ज़्यादा ही जल्दी मैं स्टेशन पहुंच गई थी 6 बजे के बाद ही, और ट्रेन था 8 बजे, तो कुछ देर मैंने Sealdah स्टेशन में वेट किया। यहाँ पे बहुत सारे वेटिंग एरिया, सिटिंग एरिया है, तो आप आराम से वेट कर सकते हो। और एकदम 7:30 बजे इन्होंने puri duronto express को, अ, प्लेटफॉर्म नंबर 9 में दिया था। ये हमेशा प्लेटफॉर्म नंबर 9 में ही आता है Sealdah में। और मेरा इस ट्रेन में कोच था एसी 2 टायर, तो जल्दी से मैं कोच ढूंढ रही थी, तो चलो सीट्स ढूंढते हैं। तो जल्दी से मैंने सीट ढूंढ लिया एंड सीट ढूंढने के बाद मुझे लगा कि मैं आप लोगों को अपनी ट्रेन के कोच का एक टूर दे दूं। मैंने अंदर जाके सीट ढूंढ के लगेज रख लिया था और लगेज रखने के बाद मैं फिर से बाहर आई थी शूट करने के लिए। अंदर घुसते ही आपको ये सारे स्विचेस, टेक्निकल ये बोर्ड मिलेगा, इसको छूना मत। ये शायद एसी कंट्रोल करने के लिए, मुझे नहीं पता। एंड then यहाँ पे दोनों साइड में ही वॉशरूम था, टॉयलेट था, लेकिन दोनों ही इंडियन थे। एंड पहले तो साफ़ ही था, फिर ट्रेन चलने के बाद ठीक था, वेल मेंटेन था, बोलने से साफ़ कर दे रहे थे। लेकिन सुबह के 4 बजे पहुंच जाएंगे तो ज़्यादा यूज़ नहीं करने का था। और रात के 8 बजे को ट्रेन लीव हो रहा था। यहाँ पे अंदर भी एक वॉश बेसिन है, जैसे ट्रेन में यूजुअली होता है। एंड बाहर निकल के भी एक मिरर है, वॉश बेसिन है, वहाँ पे हैंड सोप है। बाहर निकलते ही वॉशरूम से आपको वॉश बेसिन के नीचे भी एक डस्टबिन मिलेगा। एंड then फिर अंदर में जाने के बाद आपको दोनों साइड में सीट्स मिलेंगे, साइड बर्थ एंड इस वाले साइड में चार लोग बैठ सकते हैं। यूजुअली थ्री टायर में आ, क्या होता है कि छः लोग बैठते हैं, स्लीपर क्लास में ही वही होता है, छः लोग बैठते हैं, लेकिन नहीं, एसी टू टायर में एक साइड में चार लोग बैठ सकते हैं। सीट्स तो बहुत ही कंफर्टेबल थे, साइज़ में बड़े थे एंड चार्जिंग पॉइंट वगैरह भी सब कुछ ठीक ही था। यहाँ पे दो चार्जिंग पॉइंट था एंड लगेज रखने के लिए भी हुक थे, लेकिन बॉटल रखने के लिए जो जगह दिया था उन्होंने बस दो ही था, वो भी अपर बर्थ में, लेकिन चार लोग बैठेंगे यहाँ पे तो चार बॉटल कहाँ रखेंगे, तो बॉटल रखने में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा था। रीडिंग लाइट्स भी था सीट्स के साइड में, लेकिन एक साइड में ही था, लेकिन वो बहुत ही पावरफुल था रीडिंग लाइट्स। सीट्स तो मुझे बहुत ही कंफर्टेबल लगे, साथ में तकिया, कंबल और बाद में एक किट भी वो लोग देके गए थे, वो मैं आपको बाद में बता रही हूँ कि उसके अंदर क्या था। चार्जिंग पॉइंट के यहाँ पे लिखा था रात के 11 बजे से सुबह के 5 बजे तक शायद चार्जिंग बंद रहता है। मैं बहुत दिन बाद ट्रेन में चढ़ रही थी, बहुत सालों बाद, तो मुझे ये रूल का पता नहीं था और मैंने टेस्ट आउट भी नहीं किया था कि रात के 11 बजे के बाद चार्ज हो रहा है कि नहीं। ये हमारे सेफ्टी के लिए रेलवे अथॉरिटीज़ ने किया है, मुझे नहीं पता इसके बारे में। एंड then मुझे बस एक पॉइंट ही बहुत ही ख़राब लगा कि बॉटल होल्डर आप दो ही दे रहे हो, लेकिन यहाँ पे चार लोग बैठेंगे तो बाकी दो बॉटल कहाँ पे रखेंगे वो लोग। एंड ट्रेन में चढ़ते ही मुझे भूख लग गया था, मैं तो हूँ बहुत बड़ी फूडी। मेरा नेफ्यू गया था मेरे साथ में, तो उसका थोड़ा सा खाना बच गया था, वो भी उत्तपम मेरी दीदी घर से बना के लाई थी, वो मैं खा ली जल्दी से। खाते खाते मैं देख गई आठ बज गया और एकदम आठ बजे को डॉट ट्रेन डिपार्ट कर गया सियालदा स्टेशन स्टेशन से, एकदम ही लेट नहीं था वो एंड एकदम टाइम पे वो डिपार्ट हो गया। एंड चलते चलते ही हम क्रॉस करने वाले थे माँ गंगा को, और गंगा जी के पहले ही आया दक्षिणेश्वर स्टेशन। दक्षिणेश्वर स्टेशन से मैं प्रे कर रही थी कि मुझे दक्षिणेश्वर काली माँ का टेंपल भी दिख जाए। देखो वो फेमस स्काई वॉक दिख गया और यही से हम माँ के टेंपल के अंदर जाते हैं। एंड लकीली मुझे माँ का दर्शन मिल गया। जगन्नाथ देव जी के पास जा रही हूँ दर्शन करने के लिए, उसके पहले माँ का दर्शन मिल गया गंगा मैया के साथ। मेरा तो एकदम मन खुश हो गया था। वीडियो शूट करने के बाद मुझे जल्दी जल्दी भूख लग गया। मैं साइड बर्थ में थी दूसरे के सीट में, तो वहाँ पे जो बैठने वाले थे वो लोग भी आ गए। फिर मैं जल्दी से भाग के अपनी सीट में चली गई क्योंकि मुझे भूख लग रहा था। मैंने आपको पहले ही बोला था कि मैं बहुत बड़ी फूडी हूँ और मुझे ट्रेन का खाना खाने का मन नहीं था, मुझे कुछ स्पाइसी खाने का मन था, तो मैं घर से लाई थी खाना। एक्चुअली घर से नहीं, दादा बोधी से ऑर्डर किया था। और उसी वक्त कुछ देर पहले ही रेलवे अथॉरिटी से लोग आके हम लोग को बोतल लेके गए। एक लीटर का बोतल था जिसका प्राइस होता है फिफ्टीन रुपीज़, लेकिन ये आपको फ्री में देंगे, पर पर्सन वन बॉटल।
पर एक लीटर। एंड मैं लाई थी दादा बौदी से ऑर्डर करके ड्राई चिली चिकन और गार्लिक चिकन, और साथ में मैंने बाहर से रोटी ऑर्डर किया था, तो मैं रोटी भी लाई थी इसके साथ खाने के लिए। मैं कंफ्यूज थी कि राइस खाऊं या रोटी खाऊं, फिर मुझे लगा कि कुछ हल्का खाते हैं, लेकिन नहीं, ये फूड हल्का एकदम ही नहीं था। मुझे पता है आप लोग यही बोलोगे, लेकिन रोटी खाने का मन कर रहा था तो मैंने रोटी चूज़ किया। और क्या बोलूँ यार, ये लोग बिरयानी भी इतना अच्छा बनाते हैं और साथ में चिकन के कुछ चाइनीज़ डिशेस भी बहुत अच्छा बनाते हैं। ड्राई चिली चिकन बहुत स्पाइसी था, लेकिन उतना ही जूसी और टेस्टी था। इसमें ज़्यादा कोटिंग भी नहीं होता है। एंड then खाते खाते पता नहीं कब, मुझे समझ में नहीं आया, एक जगह पे अंधेरे पे ट्रेन रुका हुआ था, टेन फोर्टीन हो रहा था, बीस पंद्रह मिनट लेट चल रहा था ट्रेन। तो मुझे लगा कि खड़गपुर के स्टेशन को मैं शूट करूँगी, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि उस साइड में ही दिख नहीं रहा था, उस साइड में, क्योंकि कर्टन्स खिंचे हुए थे, उस साइड में ही खड़गपुर स्टेशन था। मैं वेट कर रही थी शूट करूँगी शूट करूँगी। फिर जब मैं उठ के चल के गई कि अरे हाँ, ये तो खड़गपुर स्टेशन है, मेरा मिस हो गया स्टेशन, मैं शूट नहीं कर पाई। फिर मैं बोल रही थी कि भुवनेश्वर स्टेशन भी शूट नहीं कर पाऊँगी, क्योंकि वहाँ पे भी मैं अब सोती रहूँगी, क्योंकि वो आई थिंक, अ, तीन बजे के आसपास ऐसा कुछ वहाँ पे पहुँचते हैं। एंड जो पैकेट के बारे में मैंने आपको बताया था पहले, वो पैकेट ये लोग दे के गए थे कुछ देर पहले ही सोने से, आई थिंक साढ़े दस बजे, और बोल के गए थे कि यहाँ से कुछ, कुछ लेके मत जाना, क्योंकि ट्रेन तो पहुँचेगा चार बजे, तो वो लोग उतने सुबह नहीं रहेंगे चेक करने के लिए कि सब कुछ ठीक है कि नहीं। तो ये हमारी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम सब कुछ एकदम ध्यान से रखें। तो इसके अंदर था एक टावल और, अ, पर पर्सन को मिला था, इसके अंदर था एक टावल और दो बेडशीट था, दो नहीं शायद से एक था बेडशीट, क्योंकि कंबल के साथ उन्होंने एक बेडशीट ऑलरेडी दे दिया था। तो मैं चढ़ गई थी अपर बर्थ में, एकदम सेट कर लिया था मैंने अपना जो बेड है उसको एकदम क्लीनली सेट कर लिया था कि मैं अभी सोऊँगी नहीं, अलार्म लगा के सोऊँगी साढ़े तीन बजे का। मैंने अपने अपर बर्थ को एकदम साफ तरीके से सेट कर लिया था और अलार्म भी लग गया था, रात के साढ़े ग्यारह बजे बज रहा था। I was so excited, सुबह के चार बजे हम पहुंच जाएंगे Puri. यहाँ पे पहले ही हमने होटल को इन्फॉर्म करके रखा था कि प्लीज़ जब भी पहुँचे साढ़े पाँच बजे के अंदर या पाँच बजे के अंदर प्लीज़ होटल खोल देना, क्योंकि एक छोटा सा बच्चा है हमारे साथ। तो हमने रिक्वेस्ट किया था, होटल पहले से ही बुक किया हुआ था, तो उन्होंने कहा था हाँ वहाँ पे कोई एक, अ, उनका होटल के लिए मतलब जो वर्कर है वो रहेंगे, वो लोग गेट खोल देंगे। तो देखते हैं कि क्या होता है Puri जाके। वो एक हादसा हुआ था, आपको वीडियो में बाद में पता चलेगा। तो चलो गुड नाइट, मिलते हैं Puri में। एंड then एकदम चार बजे के अंदर ट्रेन लेट नहीं था, हाँ बीस पंद्रह मिनट लेट चल रहा था, लेकिन चार बजे के अंदर हम एकदम Puri स्टेशन में पहुंच गए थे। और सब लोग एकदम स्लीपी है, सब एकदम नींद में तब चलने वाली एक सिचुएशन थी, लेकिन सभी लोग एक्साइटेड थे।
ऐसा बहुत ही रेयरली होता है कि सुबह के 4 बजे सनराइज़ से पहले मैं राइज़ हो जाती हूँ, तो ये मेरे लिए एक बहुत ही स्पेशल मॉर्निंग था। So good morning from Puri. हम लोग का ट्रेन रुका था प्लेटफॉर्म नंबर 1 में। Puri स्टेशन रेनोवेट हो रहा था। मैं लास्ट आई थी 2013 या 14 में, तो बाहर का जो कंस्ट्रक्शन है वो एकदम तोड़ दिया था उन्होंने। वो न्यू लुक आने वाला है Puri स्टेशन का। अगर फ्यूचर में कभी जाऊंगी तो डेफिनेटली मैं आपको वो भी दिखाऊंगी। तो हम लोग निकले थे पीछे से प्लेटफॉर्म नंबर 4 से एंड वहाँ पे एक रेस्टिंग एरिया था, टिकट काउंटर था। और निकलते ही आपको थोड़ा सा ज़्यादा वॉक करना होगा। निकलते ही आपको, अ, प्राइवेट कार्स, ऑटोज, टुक-टुक्स मिल जाएंगे। आपको पहले बोला था कि मेरा होटल लोकेटेड है एकदम Puri लाइट हाउस के एकदम पीछे ही, तो ऑटो ने 300 रुपीज़ लिया था बार्गेनिंग करने के बाद, जो मुझे ठीक ही लगा। एंड then पहुंचने के बाद हम लोग बार-बार होटल वर्कर को फ़ोन कर रहे थे, क्योंकि ऐसे हमने पहले इन्फॉर्म करके रखा था कि इस टाइम पे हमारा ट्रेन पहुंचने वाला है, हम पाँच साढ़े पाँच बजे के अंदर पहुंच जाएंगे होटल में। तो हमने रिक्वेस्ट किया था प्लीज़ दरवाज़ा खोल देना, क्योंकि छोटा सा एक बच्चा है। लेकिन हम लोग वहाँ पे 15 मिनट वेट किए क्योंकि वो वर्कर सो गया था अंदर। फिर हमें ओनर को फ़ोन करना पड़ा, ओनर का नंबर था हमारे पास, तो उन्होंने वर्कर को फ़ोन किया, तब जाके वर्कर उठा। समझ में आ रहा है कि वो टायर्ड था दिन के एंड में, I mean दिन की शुरुआत में, लेकिन कोई नहीं। तो 15 मिनट हमें वेट करना पड़ा होटल के बाहर। फिर उन्होंने जब दरवाज़ा खोला तो देखते हैं, चलो मैं आप लोग को रूम टूर देती हूँ। तो पहले अंदर घुसते ही कोई लिफ्ट नहीं है। हमारा रूम था सेकंड, अ, फ्लोर में एंड सीढ़ी एंड ये सब जो जगह था बहुत ही स्पेशियस एंड क्लीन था। होटल भी देख, रूम भी देखने में बहुत ही स्पेशियस, बड़ा, 2 लोगों के लिए एनएफ है। I think यहाँ पे 3 लोग आराम से आ जाएंगे। एक बड़ा सा सोफ़ा था, टेबल था, चेयर था, टीवी था। टीवी तो कोई काम का नहीं क्योंकि हम घूमेंगे, फिर घूम के आने के बाद रूम में टायर्ड हो जाएंगे, थोड़ी हम टीवी देखेंगे। बालकनी भी है, बेड भी क्वीन साइज बेड है, स्पेशियस है, एसी रूम था, एसी है, पंखा है, एनफ लाइट्स है, कबर्ड है, साइड में मिरर है, ड्रॉअर भी है। कबर्ड भी बहुत ही स्पेशियस था, एकदम, अ, ओपन नहीं हो रहा था मुझसे क्योंकि दरवाज़ा थोड़ा सा टाइट था, लेकिन बहुत ही स्पेशियस था। वॉशरूम में घुसने के बाद मुझे एक प्रॉब्लम नोटिस में आया, क्योंकि साइड में यहाँ पे होटल था, जो वॉशरूम का जो, अ, एग्जॉस्ट फैन वाला जगह है वहाँ पे उन्होंने एक न्यूज़पेपर लगा के रखा था, उसमें छेद था, तो मुझे उससे प्रॉब्लम था। मैंने उनको बोला था कि बाद में ठीक कर दो इसको, तो उन्होंने ठीक कर दिया था। होटल का सर्विस मुझे ठीक-ठाक लगा, ठीक-ठाक था, उतना खास भी नहीं था सर्विस, अ, क्योंकि एक काम मुझे बार-बार बोलना पड़ रहा था तो या लेकिन, अ, रूम एंड स्पेस ये सब मुझे बहुत ही कंफर्टेबल लगा। 4-5 दिन के लिए स्टे के लिए एनएफ है, लेकिन इसका जो यूएसपी है ये है बालकनी से व्यू।
रात को आई I mean mean, 4 बजे 5 बजे सुबह की समझ में नहीं आ रहा था कि सी दिख रहा है यहाँ से। मुझे लग रहा था कि हाँ सी सामने ही है क्योंकि सी बीच के वहाँ से ही हम यहाँ पे घुस के आए, शायद नहीं दिखेगा। तो I was kind of sad कि नहीं सी नहीं दिखने वाला। फिर जब सुबह का टाइम हुआ, सनराइज़ हुआ, सुबह के 6 बजे तक मैं जगी थी। ये देखो एकदम इतना सुंदर नज़ारा, इस कॉर्नर से जो लाइट्स दिख रहे हैं वहाँ से भी पूरा एकदम सी दिख रहा था और सीधा एकदम लाइट हाउस, लाइट हाउस का जो ये घर है, ऑफिस है, इसके पीछे भी एकदम पूरा सी दिख रहा था। ये व्यू के लिए तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा। तो हाँ ये सी व्यू है, आप बोल ही सकते हो। तो I was kind of happy कि हाँ बालकनी में बैठ के थोड़ा सा हम टाइम स्पेंड कर ही सकते हैं। तो ये था मेरा आज का वीडियो, ये था मेरा रूम टूर। मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ Puri को एक्सप्लोर करने के लिए। जगन्नाथ टेम्पल विजिट करेंगे और बीच का भी मज़ा लेंगे, पर ये सब नेक्स्ट एडवेंचर के लिए। Thank you so much for joining me on this Puri Duronto express journey. अगले वीडियो में हम Puri के मैजिकल स्पॉट्स को एक्सप्लोर करेंगे, तो लाइक, share और subscribe ज़रूर करें Annie Unfiltered को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।